हालो फ्रेंड मैं सकेना खान सकी गार्डन मैं आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो फ्रेंड आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ आपके पास आई हूँ तो आज मैं जो इस पौधे के बारे में बता रही हूँ उस पौधे का नाम मेक्सिकन जो नियाना भी कहते हैं देखिए फ्रेंड आपको यह पौधा दिखाई पड़ रहा होगा यह पौधा तीन प्रिकार का होता है परपल वाइट और बेबी पिंक यह बहुत अच्छा होता है यह पौधा पर्मानेंट है यह सीट से भी तयार किया जाता है और कटिंग से भी लगाया जाता है जो परपल कलर की पौधा होता है वो देशी कहलाता है और वाइट कलर का जो होता है वो हाई ब्रिगेट कहलाता है यह ज़्यादा लंबा नहीं होता है और परपल का देशी कहलाता है इसकी लंबाई ज्यादा होती है इसमें खुश्बू नहीं होती है इतनी खुबसूरत है देखिए फ्रेंट इसका फूल भी बहुत प्यारा है लेकिन इसे अपने घरों में गार्डन में आप लोग जरूर जरूर लगाएं इसकी केर की भी ज्यादा जरूरत नहीं होती है यह जहां पर भी होता है फटा-फट ग्रू करता है इसे धूप बहुत जादा ही इसे गर्मिया पसंद है बैसे तो हमेशा ही फूल आते हैं बस देखने में बहुत अच्छे लगते हैं यह फैलने वाला पौधा होता है फूल सुभय ही खिलते हैं इसके और दिन में रहते हैं शाम तक सारे फूल मुर्जा के गिर जाते हैं सिर्व एक ही दिन इसक देखिए फ्रेंट आपको दिखाई पड़ रहा होगा देखिए ये गर्मियों का जवर्जस्त पौधा होता है ये देशी बराइटी वाला है ये पर्मानेंट पौधा है ये जितना कटिंग से जितना कटिंग इसकी करेंगे ये उतना ही बढ़ेगा इसमें ज्यादा मेहनत की जरूरत नहीं होती है ये तीन कलरके होते हैं परपल कलर का होता है वाइट कलर का होता है और बेबी पिन कलर का होता है इसके फूल बहुत प्यारे लगते हैं बहुत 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 तो आप सभी लोग अपने गार्डन में अपने घरों में पार्कों में गमलों में जरूर ज चलती हूं अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लें आप शेयर कर लें बैल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे की आगे जितनी भी नॉटिफिकरिसन हैं सब आप तक पहुंचती रहें तो ठीक है दोस्त